आज हम करेंगे kulukki sarbath. इसके लिए एक चम्मच सब्जा दस मिनट पानी में भिगो कर रखेंगे। एक हरी मिर्च को स्लिट कर लेंगे इस तरह। ग्लास में एक नींबू का जूस, पाव चम्मच नमक, एक चम्मच पीसी चीनी, पाव चम्मच काली मिर्च पाउडर, पाव चम्मच भुने जीरे का पाउडर, पाँच से छह पुदीने के पत्ते, ठंडा पानी, नींबू का टुकड़ा, स्लिट की हुई हरी मिर्च। नींबू और मिर्च से शरबत का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। एक चम्मच भिगोया हुआ सब्जा डालेंगे, थोड़ा ठंडा पानी डालेंगे। ग्लास पूरा न भरे क्योंकि हमें शरबत को शेक करना है। आप चाहें तो आइस क्यूब भी ऐड कर सकते हो। कूल और रिफ्रेशिंग kulukki sarbath रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें।